महात्मा गनीनात कोविन जेन्ती समारो वार्चिक पुझनोत्सों और समेलन को तयारी को लेकर यहां तयारी जोड़ों पर है हम आपको बता दें कि यहां पर संत सुफी योग विद्या मरमग ग्यानी और समाज सेवी महात्मा गनीनात गोविन जयनती का तीसवा पुझ नोत्सो सामरो 16 सिप्तम्ब्र 2023 दिन सनीवार को मंदिर से धरमचाला निर्मान अस्तल आर्वियार उच विद्याले के खिल मैदान में रफी गंज में बड़े धुम धाम से मनाया जाएगा महात्मा गनीनात गोविन जयनती सामरो इस रफी गंज प्रखंड के नगर के आर्वियार फिल्म में किया जा रहा है तो इसके बारे आप क्या कहना चाहेंगे आज यह जयनती सामरो 16 सितंबर दिन सनिवार को बहुत ही धुम धाम से मनाने का संकल्प लोगों ने लिया है और हमारे कार्जकरता तमाम विभिन जगहों पर जाकर परखंड से लेके जीला मुख्याले तक जा जा करके और अवंतरन पत्र देकर यह अतितियों का बुलाने का काम किया है कि ताकि यह आयोजन सफल हो यह आयोजन तीस वर्ष इस वर्ष तीसमा वर्ष मनाया जाएगा और इस अवसर पर इस मंच का उध्गाटन करता परमादर निये बड़े भाई सांसत स्री सुशिल कुमार सी जी होंगे और बच्चे लोगों का कार्ज करम परतियोकता कार्ज करम चलेगा और जिसका बच्चे लोगों का कार्ज मिघावी जो बच्चे होंगे उनको पुरुषकार बित्रन हमारे पुर्वराजपाल परमादर निये हमारे गारजियन निखिल बाबु के करकमलो द्वारा किया जा का कार्ज करम के साथ साथ उत्साहित पुछ ऐसे अतितियों का स्वागत भी होगा और उनको आने वाला जो दिन है उसमें देखा जाएगा कि हमारा समाज संगठन कैसे होगा हमारा समाज संगठित कैसे होगा और परतेक परखंड में परतेक परखंड में हमारा जहेसे समाज का अपना समाज का संगठन मजबूत होगा इसी बिन्दों के साथ साथ यह आयोजन पर तेक वर्ष किया जाता है कि ताकि एक दुसरे का दान पर दान हो और बातों का भी से जह से चले लोगों से चर्चा जब होगी तो समझ में आएगा कि हमारा समाज जो बिश्ड़ा हुआ समाज है छोटा सा ओ कहां तक अभी तक पहुंचा है और किस बिंदों पर इसको ले जाना है लक्ष क्या है हम लोगों का लक्ष है कि बच्चे लोगों को सिच्छा सिच्छा के अभाव के कारण हमारा अभी तक समाज अधूरा पड़ा हुआ है सिच्छा का जैजी जागरूप हो जाएगा तो उस दिन हमारा समाज अस्टेज अलग दिखेगा मेरा नाम पप्पु कुमार गुपता अखिल भारती मद्देशिय हलवाई परखंड साखार अफी गंज